Hello, good morning all of you. सभी साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं विवेक कुमार रोजाना की तरह लेकर उपस्थित हूँ today current affairs GK. आज 24 मई वार रविवार के करंट अफेयर की हम बात करते हैं। साथियों, रोजाना की तरह आज का करंट अफेयर शुरू करने से पहले हम बात करते हैं कल के हमारे क्वेश्चन ऑफ द डे की और उसी के साथ साथ मोटिवेशनल क्वोट्स की। साथियों, वीडियो पूरा देखें, Complete Video देखेंगे तो आपको समझ आएगा कि कंटेंट किस लेवल तक जा रहा है। साथियों, बात करते हैं कल के हमारे क्वेश्चन की। तो कल का हमारा जो क्वेश्चन था वो कुछ इस प्रकार से था कि उस व्यक्ति का नाम बताइए जो आईसीसी क्रिकेट समिति का प्रमुख है और जिसने गेंद को चमकाने के लिए लार के उपयोग पर प्रतिबंध लगाने की सिफारिश की है। Option A Rahul Dravid, option B Ricky Ponting, option C Anil Kumble और ऑप्शन डी कुमार संगकारा। साथियों, अभी हाल ही में आईसीसी क्रिकेट समिति की बैठक हुई थी। आईसीसी क्रिकेट समिति की बैठक में कोरोना वायरस जो चल रहा है, यानी कि कोविड उन्नीस महामारी के कारण गेंद के चमकदार या चमकाने के लिए लार के उपयोग पर प्रतिबंध लगाने की सिफारिश की गई है। और यह सिफारिश किसने की है? सिफारिश करने वाले हैं भारत के पूर्व क्रिकेटर और commentator Anil Kumble. Option C right answer था अनिल कुंबले। साथियों, ये एक ऑलराउंडर थे, होने को तो बॉलर थे, लेकिन बॉलर के साथ साथ इन्होंने एक बार सेंचुरी भी लगाई थी। तो भारतीय क्रिकेटर और कमेंटेटर अनिल कुंबले की अध्यक्षता में गेंद को चमकदार बनाने के लिए लार के उपयोग पर प्रतिबंध लगाने की सिफारिश की गई है। समिति ने माना है। समिति क्या कहती है? समिति कहती है, कौन सी समिति? आईसीसी क्रिकेट समिति कहती है कि गेंद को चमकाने यानी कि बॉल को चमकाने के लिए पसीने के उपयोग को सुरक्षित माना जा सकता है। तो साथियों, ये था हमारा कल का क्वेश्चन और इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है आईसीसी क्रिकेट समिति। हम बात करते हैं आईसीसी के बारे में। तो आईसीसी क्या है? इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, जिसको अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद कहा जाता है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद की स्थापना 15 जून 1909 को हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? हेडक्वार्टर संयुक्त अरब अमीरात के दुबई में। और साथियों, आईसीसी क्रिकेट जो है, आईसीसी यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के कुल सदस्य राष्ट्र कितने? 105 सदस्य राष्ट्र। आईसीसी करती क्या है? ये खेलों का आयोजन यानी कि क्रिकेट के बारे में बात करती है, क्रिकेटों का आयोजन करवाती है, अनुशासन समिति का काम करती है।
तो साथियों, ये था हमारा कल का क्वेश्चन और आज का क्वेश्चन ऑफ द डे जरूरी बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें पढ़ने के लिए देखिए हमारा पूरा video, Complete Video. सारी दुनिया कहती है हार मान लो, सारी दुनिया कहती है हार मान लो, लेकिन दिल धीरे से कहता है एक बार और कोशिश कर, तू जरूर कर सकता है। एक बार और कोशिश कर, ट्राई ट्राई अगेन। कछुए की तरह चलते रहिए, धीरे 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 धीरे, एक दिन सफलता जरूर मिलेगी। और साथियों, इसी सफलता के लिए हमने हमारा करंट अफेयर शुरू किया हुआ है, जो कि आपके प्रतियोगी परीक्षा के लिए रामबाण है। कहते हैं ना रामबाण, यानी कि एक ऐसी जड़ी बूटी है जो आपको प्रतियोगी परीक्षा में पास करवाएगी। तो साथियों, वीडियो पूरा देखें, पूरे वीडियो देखेंगे तो आपको समझ आएगा बहुत अच्छे से। हर पॉइंट पर हम बात करेंगे, हर पॉइंट पर विचार करेंगे और इसी विचार के साथ शुरू करते हैं आज का question of the day, sorry question संख्या फर्स्ट के करंट अफेयर्स को। ऑप्शन क्वेश्चन संख्या फर्स्ट क्या है हमारा, भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई ने रेपो रेट में कितने प्रतिशत की कटौती करने की घोषणा की है? ऑप्शन ए 0.25 प्रतिशत, ऑप्शन बी 0.40 प्रतिशत, ऑप्शन सी 0.55 प्रतिशत और ऑप्शन डी 0.70 प्रतिशत। आरबीआई यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक ने रेपो रेट में कमी कर दी है। पहले थी रेपो रेट आपकी 4.40 प्रतिशत, इसको घटाकर कितना कर दिया 4 प्रतिशत, यानी कि कमी कितनी हुई 0.40 प्रतिशत, यानी कि बी हमारा राइट आंसर है 0.40 प्रतिशत। और यह कमी जो है इसकी घोषणा किसने की है? आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास ने। इसके अलावा रेपो रेट के साथ साथ रिवर्स रेपो रेट में भी कमी की गई है और इसमें कमी कितनी की है, ये भी कितनी हुई है 0.40 प्रतिशत, यानी कि रिवर्स रेपो रेट क्या बन गई है अब 3.35 प्रतिशत और पहले कितनी थी 3.75 प्रतिशत। तो साथियों, भारतीय रिजर्व बैंक क्या है और रेपो रेट क्या है, बात करें हम दोनों चीज़ों की। तो सबसे पहले हम भारतीय रिजर्व बैंक की बात की जाए तो भारतीय रिजर्व बैंक भारत का केंद्रीय बैंक है।
और यह जो बैंक है कौन सा? भारतीय रिजर्व बैंक सभी बैंकों का संचालक है तथा भारत की अर्थव्यवस्था को नियंत्रित करता है। इकोनॉमिक कंडीशन को भी कंट्रोल करने में किसका हाथ है? भारतीय रिजर्व बैंक का। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई थी और इसका मुख्यालय महाराष्ट्र के मुंबई में है। वर्तमान में भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास, जो कि भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर है। साथियों बात की हमने रेपो रेट की, तो रेपो रेट की बात कर ले, रेपो रेट आखिर है क्या? तो रेपो रेट की बात की जाए कि रेपो रेट वह रेट है जिस पर रिजर्व बैंक दूसरे बैंकों को कर्ज देता है। यानी कि रेपो रेट पर जो बैंक है, अदर बैंक्स, जो छोटे छोटे बैंक है, केंद्रीय बैंक, राष्ट्रीय बैंक, उसके अलावा राजकीय बैंक या छोटे मोटे कोऑपरेटिव बैंक, इस टाइप के बैंक क्या करते हैं, रेपो रेट पर RBI, reserve bank of India से कर्जा लेते हैं, लोन लेते हैं। कर्ज की मांग बढ़ने पर बैंक रिजर्व बैंक से उधार लेते हैं, इसके लिए वो निर्धारित ब्याज चुकाना होता है। और यदि रेपो रेट में कटौती हो गई है तो इसका मतलब क्या है कि रेपो रेट में कटौती का मतलब है कि बैंकों को रिजर्व बैंक से कम दर पर लोन मिलेगा, यानी कि कम ब्याज दर पर लोन मिलेगा। तो ये होती है साथियों रेपो रेट जिसकी हमने बात की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या 2, निम्नलिखित में से किस देश ने ओपन स्काईज नामक प्रमुख संधि से अलग होने की घोषणा की है? Option A Bharat, option B रूस, ऑप्शन सी चीन और ऑप्शन डी अमेरिका। साथियों अभी अब हाल ही में अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने घोषणा की है कि वह ओपन स्काईज नामक प्रमुख संधि से अलग हो जाएगा। तो ऑप्शन डी राइट आंसर है इसका कि अमेरिका ने ओपन स्काईज नामक प्रमुख संधि से अलग होने की घोषणा की है। और अमेरिकी प्रशासन ने क्या रेखांकित किया, क्या घोषणा की है कि रूस है जो वो संधि की शर्तों का बार बार उल्लंघन कर रहा है, इसलिए अमेरिका ओपन स्काईज नामक जो प्रमुख संधि है उससे अलग हो रहा है। साथियों हम बात करते हैं ओपन स्काईज नामक प्रमुख संधि की। तो ओपन स्काईज नामक प्रमुख संधि की बात की जाए तो इस संधि पर जो हस्ताक्षर है वो 2002 में किए गए थे। वर्ष 2002 में इस संधि पर हस्ताक्षर हुए और हस्ताक्षरकर्ता कौन कौन थे? अमेरिका और रूस दोनों संधि के हस्ताक्षरकर्ता थे। इस संधि की बात की जाए तो इस संधि में हस्ताक्षर करने वाले चौंतीस चौंतीस सदस्य राष्ट्र हैं और इस संधि ने प्रतिभागियों के लिए एक हवाई निगरानी प्रणाली की स्थापना की है। साथियों 34 देशों की यह समिति, यह संधि सदस्य देशों के क्षेत्रों पर नियत निगरानी उड़ानों की अनुमति देती है, जो कि आपसी समझ को बढ़ाता है और सभी प्रतिभागियों में विश्वास उत्पन्न करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या 3, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी कि यूजीसी ने विश्वविद्यालयों को क्रेडिट ट्रांसफर करने के लिए किस पोर्टल के ऑनलाइन पाठ्यक्रमों का उपयोग करने का निर्देश दिया है?
Option A e Vidya, option B Saksham, option C Swayam और ऑप्शन डी ई शिक्षा। तो साथियों, अभी हाल ही में यूजीसी यानी कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने विश्वविद्यालयों को क्रेडिट ट्रांसफर करने के लिए एक पोर्टल का उपयोग करने की सलाह दी है, उसका निर्देश दिया है। और उस पोर्टल का नाम क्या है? पोर्टल का नाम है Swayam. Option C right answer, Swayam free online education, शिक्षित भारत उन्नत भारत। इसका टैगलाइन क्या है? शिक्षित भारत उन्नत भारत। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म का नाम क्या है? स्वयं, जो कि फ्री ऑनलाइन एजुकेशन प्लेटफॉर्म है। साथियों, इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात की जाए तो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने विश्वविद्यालयों को जो क्रेडिट लॉन्च किया है, जो प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है, पोर्टल का नाम है स्वयं, और इस पर उपलब्ध व्यापक ओपन ऑनलाइन पाठ्यक्रम मूक का उपयोग करने का निर्देश दिया है। यूजीसी ने पोर्टल पर उपलब्ध बयासी अंडर ग्रेजुएट और बयालीस ग्रेजुएट गैर इंजीनियरिंग मेसिव ओपन ऑनलाइन पाठ्यक्रम की एक सूची भी जारी की है। ऑनलाइन शिक्षण पाठ्यक्रमों के लिए क्रेडिट फ्रेमवर्क पर यूजीसी ने हालिया नियमों के अनुसार छात्र मूक के लिए नामांकन कर सकते हैं और जुलाई 2020 से क्रेडिट प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पर एक चीज आती है, यूजीसी बार बार आ रहा है, यूजीसी क्या है, यानी कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग है क्या? तो साथियों, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की बात की जाए तो यह भारत का विश्वविद्यालय अनुदान आयोग केंद्र सरकार का एक आयोग है जो विश्वविद्यालय यानी कि यूनिवर्सिटीज को मान्यता रजिस्ट्रेशन देता है, और यही आयोग सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालयों या महाविद्यालयों को अनुदान भी प्रदान करता है। जो यूजीसी है उसकी स्थापना कब हुई थी? 28 दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन को। और यूजीसी का मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली, भारत की राजधानी में। इसके संस्थापक यानी कि स्थापना किसने की थी? अबुल कलाम आजाद ने। और इसके वर्तमान में अध्यक्ष है डीपी सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या चार, निम्नलिखित में से कौन सा देश चीन के बाद दुनिया में व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरणों यानी कि पीपीई पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट का दूसरा सबसे बड़ा निर्माता बन गया है? Option A Bharat, option B America, option C रूस और ऑप्शन डी जापान। साथियों, वर्तमान में कोरोना वायरस महामारी चल रही है यानी कि कोविड उन्नीस चल रहा है, और कोविड उन्नीस के चलते हुए पीपीई यानी कि व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरणों की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। तो स्वास्थ्य मंत्रालय ने यानी कि भारत के स्वास्थ्य मंत्रालय ने एक डाटा के प्रदान किया है और डाटा के अनुसार व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरणों में चीन के बाद दुनिया में दूसरा सबसे निर-, बड़ा निर्माता कौन बन गया है? Bharat. Option A right answer यानी कि भारत।
साथियों, भारत हर दिन मतलब एक दिन में लगभग 2.06 लाख पीपीई किट का उत्पादन कर रहा है, जो किसी भी देश की अधिकतम क्षमता है। और अगर हम औसत की बात करें तो भारत में एक लाख किट का उत्पादन होता है। बात की जाए पीपीई किट यानी कि व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण जो किट है उसकी, तो इसको पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट किट, यह एक ऐसा उपकरण है जो किसी व्यक्ति द्वारा एक या अधिक खतरों से बचने के लिए पहना जाता है, जो स्वास्थ्य और सुरक्षा के लिए हानिकारक है। और इस समय हानिकारक क्या है? कोरोना वायरस। तो इस समय इसका उपयोग बहुत ज़्यादा किया जा रहा है। और इस किट का उपयोग कर कौन रहे हैं? डॉक्टर कर्मी, नर्सिंग कर्मी और स्टाफ कर्मी इसका यूज कर रहे हैं। पीपीई किट की बात की जाए तो इस पीपीई किट में मास्क होता है, यानी कि एन नाइन्टी फाइव मास्क होता है, सुरक्षा चश्मा, गोगल होता है, सुरक्षा जूते के अलावा व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरणों में बड़ी संख्या में श्वसन सुरक्षा उपकरण, सुरक्षात्मक कपड़े शामिल है, जिसमें हेलमेट, काले चश्मे, कान प्लग, सुरक्षा दस्ताने, सुरक्षा जूते, स्वास्थ्य तंत्र और सीट बेल्ट आदि शामिल है। ये पीपीई किट है जिसके बारे में हमने बात की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या पाँच, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बजट 2020-21 में सेल्स की तरह हरित ऊर्जा उपकरणों यानी कि ग्रीन एनर्जी इक्विपमेंट के आयात शुल्क में कितने प्रतिशत की वृद्धि की है? ऑप्शन ए पाँच प्रतिशत, ऑप्शन बी दस प्रतिशत, ऑप्शन सी पंद्रह प्रतिशत और ऑप्शन डी बीस प्रतिशत। तो साथियों, वित्त मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमण। उन्होंने 2020-21 का जो बजट पेश किया उस बजट में हरित ऊर्जा उपकरणों यानी कि ग्रीन एनर्जी इक्विपमेंट के आयात शुल्क में कमी की है। सॉरी, कमी नहीं, वृद्धि की है। देखना था क्या याद है आपको। तो वृद्धि कितनी की है? बीस प्रतिशत। ऑप्शन डी राइट आंसर बीस प्रतिशत। हरित ऊर्जा उपकरणों की बात की जाए तो ग्रीन एनर्जी जो उपकरण है इनका उद्देश्य उपकरणों के स्थानीय विनिर्माण को चलाना और कम गुणवत्ता वाले चीनी उपकरणों के आयात को कम करना है। वर्तमान की बात की जाए तो वर्तमान में भारत अमेरिका और चीन के बाद ऊर्जा का तीसरा सबसे बड़ा उपभोक्ता है, यानी कि सबसे ज़्यादा ऊर्जा का उपभोग कौन करता है? अमेरिका, दूसरे नंबर पर चीन और तीसरे नंबर पर भारत। और भारत की विनिर्माण क्षमता अब सोलर सेल्स के लिए कितनी है? तीन गीगा वाट। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या छह, निम्नलिखित में से 23 मई को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? ऑप्शन ए विश्व डेंगू दिवस, ऑप्शन बी विश्व कछुआ दिवस, ऑप्शन सी विश्व बाघ दिवस और ऑप्शन डी विश्व मलेरिया दिवस। तो साथियों मेरे 23 मई को विश्व भर में विश्व कछुआ दिवस यानी कि वर्ल्ड टोरटॉइल डे मनाया जाता है। ऑप्शन बी राइट आंसर विश्व कछुआ दिवस।
साथियों, आपने कहावत तो सुनी होगी, सुनी क्या समझी भी होगी, पढ़ी भी होगी, कछुआ और खरगोश की कहानी। तो हमें कछुआ बनना है, खरगोश नहीं बनना है। कछुए की तरह धीरे धीरे चलेंगे, अपनी मंजिल को प्राप्त करेंगे, खरगोश की, की तरह थक कर हार कर बैठेंगे नहीं। तो 23 मई को विश्व भर में विश्व कछुआ दिवस मनाया जाता है और यह दिवस कछुओं के संरक्षण की ओर लोगों को आकर्षित करने और प्रयासों को प्रोत्साहित करने के लिए मनाया जाता है। यानी कि कछुआ हमें मोटिवेट करता है। तो साथियों, खरगोश और कछुआ की कहानी किसी ने पढ़ी नहीं है तो पढ़ लेना, और नहीं पता है, नहीं पढ़ सकते तो एक बार मेरे को Comment box में मैं, मैं डालना, मैं आपको पूरी कहानी सुनाऊंगा खरगोश और कछुए की। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या सात और आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से भारत की सरकार ने किस देश के शरणार्थियों के लिए आर्थिक मदद देने की घोषणा की है? ऑप्शन ए फलस्तीनी, ऑप्शन बी पाकिस्तानी, ऑप्शन सी जापानी और ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलियाई। तो साथियों, अभी हाल ही में भारत की सरकार ने घोषणा की है और घोषणा क्या की है? शरणार्थियों को आर्थिक मदद देने की। और किस देश के शरणार्थियों को? फलस्तीनी, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर फलस्तीनी। फलस्तीनी शरणार्थियों के लिए आर्थिक मदद देने की घोषणा की है और भारत सरकार द्वारा संयुक्त राष्ट्र रिलीफ एंड वर्क एजेंसी को दो मिलियन डॉलर देने की घोषणा की है। तो साथियों, ये थे हम आज के हमारे करंट अफेयर्स के क्वेश्चन। और आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे की बात की जाए तो क्वेश्चन ऑफ द डे है कि निम्नलिखित में से डिब्रू सैखोवा राष्ट्रीय उद्यान किस पूर्वोत्तर भारतीय राज्य में स्थित है? Option A Assam, option B Paschim Bengal, option C Meghalaya और ऑप्शन डी मणिपुर। और साथियों, मेरे इस क्वेश्चन का आंसर आपको Comment box में देना है। Comment box में आंसर दीजिए, हम आपके क्वेश्चंस का रिप्लाई जरूर करेंगे, हम आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर करेंगे। साथियों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें, लाइक कमेंट पर क्लिक करें, कमेंट करें। इसके साथ ही साथ हमारे वीडियो का PDF डाउनलोड कर सकते हैं। PDF डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। साथियों, अगर यहाँ तक आ ही गए हो तो एक बार हमारे YouTube channel UV Competitions को सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कीजिए और डेली नए नए करंट अफेयर्स के नए नए क्वेश्चंस नए नए फॉर्मेट में प्राप्त कीजिए। नोटिफिकेशन के लिए आपको सब्सक्राइब जरूर करना है। थैंक यू सो मच, धन्यवाद। और मेरे साथियों, स्टे होम, बी सेफ, घर पर रहे, सुरक्षित रहें, कोरोना वायरस महामारी से बचते रहे, क्योंकि सुरक्षा ही उपाय है। आपका दिन शुभ हो।